पूरी रसोई महँगी है, आम आदमी परेशान है, महँगाई कितनी है। हमें इस मुक्ति, हमें मुक्ति चाहिए इस महँगाई से। हमें महिलाओं का सम्मान चाहिए, हमें इज़्ज़त चाहिए, हमें खुलेआम घूमने की आज़ादी चाहिए, हमें रोज़गार चाहिए, हमें शिक्षित है, हमें हमें नौकरी चाहिए।
अगर रोज़गार मिलेगा तो राशन तो हम खुद ले लेंगे ना। हमें ऐसा राशन नहीं चाहिए वो नाम के लिए।
लाइन लगे रहो वहाँ पे घंटों घंटों।
लाइन लगे रहो तब भी नहीं मिलता है। वहाँ पे पब्लिक खड़ी रहती है और किस किसको मिलता है किसी को मिलता है किसी को नहीं मिलता एक दो को मिलता है बस।
मायावती बहन जी का सब नारा लगाते हैं, मायावती जिंदाबाद। वो इस लायक है, उन्होंने यहाँ पे आने की पूरी कोशिश की और आई हैं। और अब हम सबको चाहिए कि हम उन्हें पांचवी बार मुख्यमंत्री बनाएँ।
ये पैगाम है भारत के हर कंटेंट क्रिएटर के नाम।
जय भीम जय भीम बड़ा सीधा हसीन। जय भीम जय भीम।
तैयार हो जाइए to unleash yourself. Jai Bhim app available on the Play Store and Apple App Store.
दोस्तों जय भीम नमो बुद्धाय। मैं हूँ मेरठ के हस्तिनापुर हस्तिनापुर विधानसभा में और हस्तिनापुर विधानसभा में कई सारी महिलाओं से मैं बात करना चाह रहा हूँ कि आखिर बीएसपी का पटका डाल के वो घूम रही हैं और बीएसपी की सपोर्ट के लिए लोगों के यहाँ घर घर जा जा के वो बातचीत कर रही हैं। मैं मैम आपसे जानना चाहूँगा कि क्यों बहन जी का आप प्रचार कर रहे हैं, जानना चाहूँगा।
जी, आज मैं हस्तिनापुर की विधानसभा में घूमकर यहाँ पे मैं देख रही हूँ कि यहाँ पे मतलब अभी भी काफ़ी और जब से दूसरी सरकार आई है बहुत से गाँव में कुछ भी विकास नहीं हुआ है।
जी।
बहन जी ने वहाँ पे जबकि जब बहन जी का शासनकाल था काफ़ी कुछ कार्य वहाँ पे हुआ था।
जी।
हम जगह जगह घूमे हमने बहुत कुछ देखा है कि वहाँ अभी भी कुछ भी प्रोग्रेस नहीं हुआ है।
जी।
तो हम चाहते हैं बहन जी के टाइम फिर से आए शासनकाल वो फिर से आया जाए ताकि वहाँ पे गरीबों के लिए काफ़ी विकास हो बच, उनके बच्चे आज भी ऐसे ही घूम रहे हैं उनके लिए कोई पढ़ाई नहीं है लिखाई नहीं है।
जी।
बहन जी के शासनकाल में क्योंकि बच्चों को भी शिक्षाएँ मिली हैं काफ़ी गरीबों के लिए हॉस्पिटल भी खुले हैं स्कूल भी खुले गए हैं और काफ़ी रोड वगैरह भी बहुत अच्छे थे।
जी।
और अब वहाँ पे कुछ भी नहीं है कि कच्चे रोड हैं वहाँ पे बच्चे ऐसे ही घूम रहे हैं गलियों में ऐसे ही वहाँ पे पानी भरता है बाँध नहीं है वहाँ पे आज भी। तो मायावती जी की हम चाहते हैं कि आज भी उनकी शासनकाल फिर से आए दोबारा से वो फिर से पांचवी बार वो मुख्यमंत्री बन के आए ताकि हमारे देश का फिर से विकास हो। हम लेडीज़ भी अच्छे से खुलकर बाहर आ जा सकती हैं वही बहन जी की सरकार में।
जी। बिल्कुल, बहन जी की सरकार में जो भी महिलाएँ थीं, लड़कियाँ, बच्चे थे, वो खुल के आ जा सकते थे, क्राइम बहुत कम हो गया था। क्या आपको पता है कि बहन जी ने क्या क्या काम करे थे?
मायावती बहन जी ने महिलाओं के लिए इतना विकास किया, शायद ही किसी ने किया होगा।
जी।
इतने स्कूल कॉलेजें खुलवाए हैं, बच्चों की शिक्षा में बहुत पैसा लगाया है, उन्हें शिक्षित किया है, उनकी शादियों में बहुत खर्चा करती हैं और इतनी सारी जॉब निकाली है, खासकर महिलाओं के लिए बीटीसी वगैरह किया है, बीएड किया है, इतनी नौकरी दी है उन्हें, उनके पैरों पे खड़ा होने के लिए, और वो आज गर्व से खड़ी हैं। बहन मायावती ने हमें यहाँ पर पहुँचा कि आज हम यहाँ पे खड़े हैं। इस वक्त यहाँ पे जो खड़े हैं शिक्षित होने की वजह से खड़े हैं, और सब लोगों को शिक्षित होना चाहिए। जैसे मायावती बहन जी का सब नारा लगाते हैं, मायावती जिंदाबाद, वो इस लायक है, उन्होंने यहाँ पे आने की पूरी कोशिश की और आई हैं। और अब हम सबको चाहिए कि हम उन्हें पांचवी बार मुख्यमंत्री बनाएं।
पर योगी जी तो कहते हैं कि मैंने अपने शासन में बहुत सारे अच्छे काम किए और महिला को भी सेफ किया है, मायावती जी से भी ज़्यादा अच्छे काम करें उन्होंने, ये कहते हैं वो तो।
जी कहते हैं, हमें पता है आज के टाइम में रसोई कितनी महंगी है, किसने की है ये? कहते हैं हमने गरीबों को सिलेंडर बांटे हैं, कितने बांटे हैं? सिलेंडर बांट दिए फ्री में, सब्सिडी कहाँ गई उसकी? दो सौ रुपये का सिलेंडर हज़ार रुपये में कर दिया है, सिलेंडर की कीमत हज़ार रुपये है, हमारी सब्सिडी ख़त्म, सिलेंडर फ्री का क्या हुआ उसका? महिलाओं की जेब में है उतना खर्चा जितना वो लेते हैं।
जी।
तेल कितना है, इतना महंगा कभी हुआ है कभी तेल?
जी।
पूरी रसोई महंगी है, आम आदमी परेशान है, महंगाई कितनी है। हमें इस मुक्ति, हमें मुक्ति चाहिए इस महंगाई से।
आपको मुक्ति चाहिए महंगाई से। मैं एक चीज़ और कहना चाहूँगा कि योगी सरकार ये भी कह रही है कि हमने सबको राशन फ्री दे रहे हैं, उसमें आटा, दाल, चीनी, गेहूँ, तेल वगैरह ये सारी चीज़ें फ्री मिल रही हैं, तो फिर महंगाई कहाँ रह गई?
हमें राशन नहीं चाहिए, हमें नौकरी चाहिए, हमें नौकरी चाहिए, हमें रोजगार चाहिए।
हमें रोजगार चाहिए, हमारे बच्चों के लिए।
जी।
निकालते हैं वैकेंसी, निकालते हैं, पेपर होते हैं, जहाँ टाइम आता है कहते हैं पेपर लीक हो गया, वैकेंसी खत्म, नौकरी खत्म।
हम्म, हम्म,
क्या मिलता है हमें? पढ़ लिख के घर में बैठे हैं सब, बेकार बेरोजगार पढ़े लिखे सब। हम लोगों की कितनी नौकरी है, सब सरकारी नौकरी तो खत्म ही कर दी, बैंक प्राइवेट कर दिए।
हम्म।
जॉब है कहाँ है जॉब बताइए आप, कहाँ रहे हम, कहाँ क्या खाए हम बताइए, कहाँ है नौकरी? उस राशन का हम क्या करें? क्या गेहूं ऐसे खा ले? बताइए, आप बताइए क्या क्या उन्होंने।
तो आपको क्या चाहिए अब योगी सरकार को हटा करके आप बहन जी से क्या चाहते हैं आप?
हमें महिलाओं का सम्मान चाहिए, हमें इज्जत चाहिए, हमें खुलेआम घूमने की आज़ादी चाहिए, हमें रोजगार चाहिए, हमें शिक्षित है, हमें हमें नौकरी चाहिए।
बिल्कुल, मैं कुछ युवाओं से भी जानना चाहूँगा, आ, आपसे भी जानना चाहूँगा, आप युवा हैं, पढ़े लिखे हैं, क्या लगता है कि बहन जी की सरकार ज़्यादा अच्छी थी या वर्तमान में जो बीजेपी थी वो?
मायावती जी की सरकार ज़्यादा अच्छी थी, तब ज़्यादा नौकरी थी, तब ज़्यादा वैकेंसी थी। इस टाइम में कोई वैकेंसी नहीं है, कम वैकेंसी होती है और पेपर होता है उस दिन पता चलता है कि पेपर लीक हो गया।
जी।
बहुत बच्चे वापस आते हैं, बहुत दूर दूर से आते हैं बच्चे वापस होके निराश होके, उनका बहुत किराया लगता है, बहुत नुकसान होता है।
जी।
तो हम चाहते हैं हमें युवाओं को नौकरी मिले और सरकारी वैकेंसियाँ जल्द से जल्द निकले।
तो आप गवर्नमेंट किसकी चाहते हैं?
मायावती जी की चाहते हैं हम।
निशान पता है उनका, चुनाव चिन्ह क्या है?
हाथी का निशान है उनका।
हाथी का निशान। आप क्या कहना चाहेंगे?
बस हम तो मायावती की सरकार लाना चाहते हैं बस।
हम्म? मायावती जी की सरकार लाना चाहते हैं।
हाँ जी।
अम्मा जी आपसे भी पू, पूछना चाहूँगा बहुत सरकारें बहुत देखी हैं आपने क्या चाहते हो आप?
हम भी मायावती की सरकार चाहते हैं।
मायावती जी की सरकार चाहते हो?
हाँ।
अच्छा। तो मायावती जी की सरकार में क्या करोगे आप? जो अब नहीं कर पा रहे तब करोगे?
पेंशन नहीं मिल रही, मकान नहीं है, किराए पर रहते हैं, कुछ भी नहीं है हमारे पास।
कुछ भी नहीं मिल रहा। पर काशीराम साहब आवास योजना के तहत बहन जी ने कई हज़ारों आप आप लोगों को फ्लैट दिए थे आपको योगी सरकार में नहीं मिले क्या?
कुछ भी नहीं नहीं हमें नहीं कुछ भी मिला।
नहीं मिला।
नहीं हमें नहीं कुछ मिला कुछ भी। राशन भी नहीं मिलता हमें तो।
राशन भी नहीं मिलता।
नहीं मिलता है राशन।
आप क्या कहना चाहेंगे?
बस यही कहने चाहे
राशन के लिए क्या कहना चाहेंगे? जब राशन आप लोगों को मिल रहा है खाने पीने के लिए पेट भरने के लिए सामान मिल रहा है तो नो, नौकरी की क्या ज़रूरत है?
नहीं, राशन का हम क्या करेंगे? जब हमें रोज़गार मिलेगा तो राशन तो हम अपने आप ले लेंगे। अगर रोज़गार मिलेगा तो राशन तो हम खुद ले लेंगे ना।
जी।
हमें ऐसा राशन नहीं चाहिए वो नाम के लिए।
लाइन लगे रहो वहाँ पे घंटों घंटों।
लाइन लगे रहो तब भी नहीं मिलता है। वहाँ पे पब्लिक खड़ी रहती है और किस किसको मिलता है, किसी को मिलता है, किसी को नहीं मिलता, एक दो को मिलता है बस।
जी। पिछली बार बहन जी नहीं आई थी योगी जी आए थे और उससे पिछली बार अखिलेश जी आए थे और उससे पिछली बार आई थी बहन जी। दस साल हो गए हैं बहन जी नहीं है कितनी कमी खल रही है उनकी?
उनकी बहुत कमी खल रही है। हम अपने बच्चों को पढ़ाते लिखाते हैं, फिर इंतज़ार करते हैं, उनका पेपर होगा, कोचिंग कराते हैं, पता नहीं हम कैसे कैसे बच्चों को कराते हैं। पेपर लीक हो जाता है, फिर अगले साल का वेट करें।
हम्म।
अगर हमारे बस के नहीं है कमाना तो बच्चे नौकरी करेंगे, प्राइवेट क्या करेंगे?
जी।
फिर रोज बेरोजगार हो जाएँगे, क्या करेंगे वो लोग?
जी।
फिर मायावती की सरकार में हमें बहुत कुछ मिला है, लड़कियों के लिए भी हमें बहुत कुछ मिला है। हमारे बच्चे सेफ़ नहीं है इस, इस टाइम, बस।
जी। दोस्तों यूपी की जो मांग चल रही है वो यही चल रही है कि बहन कुमारी मायावती जी जो हैं वो आनी चाहिए। 2007 से 2012 तक बहन जी का शासन जो था वो बहुत ज़बरदस्त रहा। जी हाँ ये आंकड़े भी कहते हैं और सारे न्यूज़ चैनल और पे, पेपर भी और जितने आ, लोग यहाँ पर हैं वो भी ये बात कहते हैं कि बहन जी का शासन जो था वो एकदम दुरुस्त था बिल्कुल बढ़िया था और सभी पदाधिकारी और जितने भी आ, कार्य करने वाले लोग हुआ करते थे छः छः क्षेत्र में वो बहुत ज़बरदस्त काम किया करते थे। रोडें बनाई स्कूल बनाए कॉलेज बनाए यूनिवर्सिटियाँ बनाई आईटीआई बनाई और मैं और ना जाने क्या क्या एजुकेशन के लिए काम किया। और मैं आपको ये भी बता दूँ कि बहन कुमारी मायावती जी ने अपने इन पाँच साल के शासन में तकरीबन लाखों रोज़गार दिए। हर सेक्टर में बहन जी ने रोज़गार दिए। कुछ रोज़गार ऐसे थे जो नौकरियाँ रुकी हुई थीं, उनको भी बहाल करा करके और उसमें भी नौकरियाँ बहन जी ने दिलाने का काम करा। हस्तिनापुर के जितने भी लोग हैं, हस्तिनापुर विधानसभा के जितने लोग हैं, उनकी यही मांग हो रही है कि बहन जी को वोट देना है और इस बार पांचवी बार बहन कुमारी मायावती जी को इस क्षेत्र में ला करके और यूपी में चीफ मिनिस्टर पांचवी बार बना करके इस देश का उद्धार करना है। जय भीम, नमो बुद्धाय, मिलेंद्र गौतम, यु टीवी से, हस्तिनापुर।